विक्रम के बड़े भाई ने धोखे से सारी ज़मीन और जो भी छोटा सा घर था, सब अपने नाम करवा लिया। जैसे ही विक्रम की नई नई शादी हुई, वैसे ही उसके बड़े भाई रोहन ने अपना असली रंग दिखा दिया।
विक्रम, ये वकील साहब हैं। वकील साहब, विक्रम को जरा ये कागज़ तो दिखाइए। मिस्टर विक्रम, आज से ये मकान और सारे खेत सब रोहन के नाम हो चुके हैं। ये देखिए, सभी पेपर्स पर आपके सिग्नेचर हैं। भैया, आपने तो मेरे साथ धोखा कर दिया। मैंने आप पर भरोसा करके बिना पढ़े ही साइन कर दिया था। आपने तो सारी जायदाद ही हड़प ली।
तभी वहाँ पर विक्रम की माँ और उसकी पत्नी राधा आ गई। रोहन, हमने तेरे बारे में ऐसा नहीं सोचा था। मैं दुनिया वालों को मिसाल दिया करती थी कि मेरे दोनों बच्चे मिलजुल कर रहते हैं, कभी बंटवारा नहीं करेंगे। बंटवारे की बात छोड़ो, तुमने तो अपने छोटे भाई से ही सारी दौलत छीन ली।
माँ, ये सारी ज़मीन जायदाद पिताजी के साथ मेहनत करके मैंने अकेले दम पर बनाई है। हमने विक्रम को पढ़ा लिखा कर इस काबिल बना दिया कि इसकी शहर में नौकरी लग गई और शादी भी कर दी। आपको हमारे साथ रहना है तो रहिए, वरना विक्रम के साथ ही चले जाइए।
तुम जैसी औलाद के साथ रहने से अच्छा है कि मैं अपने छोटे बेटे के साथ सड़क के किनारे रह लूँगी।
चलो माँ, अब बहस करने से कोई फ़ायदा नहीं। कानूनी रूप से ये सारी दौलत अब भैया के नाम हो चुकी है।
विक्रम अपनी माँ और पत्नी राधा के साथ उस गाँव से दूर किसी शहर में किराए के कमरे में रहने लगा और वहीं से अपनी नौकरी करने लगा। एक दिन जब विक्रम अपने कपड़े उतारकर बाथरूम में नहाने चला गया, तब उसकी पत्नी राधा ने देखा कि बिस्तर पर उसकी पैंट रखी हुई थी। विक्रम की जेब में तो ढेर सारे पैसे हैं, थोड़े से पैसे निकाल लेती हूँ। राधा ने उसकी जेब से कुछ पैसे निकाल लिए। जब विक्रम नहाकर वापस आया तो देखा कि उसकी जेब में पैसे कम थे। क्या हुआ विक्रम, जल्दी से कपड़े पहनो और काम पर जाओ, क्या सोच रहे हो? विक्रम समझ तो गया था कि उसकी जेब से पैसे उसकी बीवी ने ही निकाले, लेकिन उसने कुछ बोला नहीं। अपनी माँ के पैर छूकर ड्यूटी पर चला गया। उसकी माँ घर में उदास बैठी थी, इसीलिए उसकी बहू राधा उसके पास आई। सासू माँ, आप चिंता मत कीजिए, मुझे पता है जो भी बड़े भैया ने किया उसका सदमा बहुत गहरा लगा है, लेकिन हम लोग आपके साथ हैं ना, परेशानी की कोई बात नहीं है, एक दिन सब कुछ ठीक हो जाएगा। मुझे इस बात का दुख तो है कि मेरा बड़ा बेटा और उसकी बीवी खराब निकल गई, लेकिन मुझे इस बात की खुशी भी है कि मेरा छोटा बेटा और मेरी छोटी बहू बहुत अच्छे हैं। मैं बहुत खुशकिस्मत हूँ कि मुझे तेरे जैसी बहू मिली। दोनों सास बहू बातें कर ही रहे थे कि तभी अचानक राधा के फोन पर उसकी सहेली का फोन आया। अरे राधा, आज रात हम लोग सभी सहेलियों ने मिलकर क्लब जाने का फैसला किया है और तुझे भी हमारे साथ आना होगा। तू पागल हो गई है क्या? मैं और क्लब जाऊंगी? तुझे मैं क्लब जाने वाली लड़की दिखती हूँ क्या? पागल मैं नहीं, पागल तू है। अब तू गांव की छोरी नहीं रही बल्कि शहर की मेम साहब बन चुकी है। यहाँ के तौर तरीके सीख, अपनी जिंदगी को खुलकर एंजॉय कर।
जैसा भी हो सब बता देना, शाम को आठ बजे हम लोग निकलेंगे। राधा मनी मन क्लब जाने के बारे में सोचने लगी। शाम को छह बजे जब उसका पति विक्रम घर वापस आया, तब राधा ने उससे पैसे मांगे। मुझे पांच हजार रुपए चाहिए।
हाँ हाँ, लेकिन पांच हजार रुपए तुम्हें अचानक क्यों चाहिए? अगर किसी चीज की जरूरत हो तो मुझे बताओ, मैं तुम्हें यहीं लाकर दूंगा।
हाँ, आप तो यही चाहते हो कि मैं चार दीवारी से बाहर ना निकलूं। मेरी सहेलियां आज शाम को बाहर पार्टी में जा रही हैं, मुझे भी उनके साथ जाना है। शहर की लड़कियों के साथ ज्वाइन होने के लिए मुझे मॉडर्न कपड़े भी तो खरीदने पड़ेंगे।
राधा, तुम तो समझदार हो, तुम्हें सब कुछ पता है कि कितनी मुश्किल से हमने अपनी नई जिंदगी की शुरुआत की है।
ठीक है तो रहने दीजिए, मैं अपनी सहेलियों को मना कर देती हूँ कि मेरे पति के पास पैसे नहीं है। इसमें आपकी बेइज्जती होगी, मेरी नहीं।
अरे इतना भी गरीब नहीं है तेरा पति।
विक्रम ने आवेश में आकर दस हजार रुपए अपनी पत्नी राधा को दे दिए। ऐसे ही दिन बीत रहे थे। एक बार विक्रम को जब सैलरी मिली तब उसने अपनी पत्नी राधा को चालीस हजार रुपए दे दिए।
घर खर्च के लिए पैसे रख लो, इसमें से कुछ पैसे माँ को भी दे देना ताकि उन्हें बुरा ना लगे।
पैसे मेरे पास रहे या माँ के पास, घर तो हम दोनों को ही संभालना है ना। राधा ने खुशी खुशी उस दिन अच्छे अच्छे पकवान बनाए, लेकिन धीरे धीरे राधा की आदत खराब हो रही थी। विक्रम उसे हर महीने पैसे दे देता था, फिर भी राधा हर रोज कुछ न कुछ पैसे उससे मांग लिया करती थी। इसके अलावा वो चोरी चुपके अपने पति की जेब से भी पैसे चुरा लेती थी। हालांकि विक्रम सब कुछ जान जाता था, लेकिन कुछ कहता नहीं था। पर विक्रम को ये नहीं पता था कि उसकी जिंदगी में अभी बहुत तूफान आने बाकी हैं। एक दिन जब वो अपनी कंपनी पहुंचा तब बाहर सभी कर्मचारी बाहर बैठे थे।
अरे तुम लोग यहाँ कंपनी के बाहर क्यों बैठे हो? कोई हड़ताल कर रखी है क्या तुम लोगों ने?
अरे नहीं विक्रम भाई, जिस कंपनी से हम सबका घर चलता है वहाँ हड़ताल क्यों करेंगे? बात यह है कि सिक्योरिटी गार्ड हमें अंदर ही नहीं घुसने दे रहे हैं। वो बोल रहे हैं कि कंपनी अब बंद हो चुकी है।
कंपनी बंद हो चुकी है? लेकिन क्यों? कंपनी के मालिक की एक साल पहले ही डेथ हो गई थी, लेकिन उनके बेटे ने तो कंपनी संभाल रखी थी ना, फिर अब क्या हो गया?
उसका बेटा इंडिया में रहता ही नहीं था। ये कंपनी उसके घाटे में जा रही थी, इसलिए उसने कंपनी बेच दी है और लंदन में उसने नई कंपनी खोल ली है।
विक्रम ने कंपनी मालिक से बात करने की कोशिश की, लेकिन उसने साफ साफ बता दिया कि सब लोग अपना जुगाड़ कहीं दूसरी कंपनी में कर लें, वो इंडिया में काम नहीं करेगा। विक्रम दुखी होकर वापस आ गया।
माँ, राधा, जिस कंपनी में मैं काम करता था वो कंपनी तो बंद हो गई। बड़ी मुश्किल से काम मिला था, वो भी छिन गया। अब ना जाने हमारा क्या होगा।
विक्रम ने बहुत सारी कंपनियों में काम ढूंढने की कोशिश की, लेकिन उसे कहीं पर काम नहीं मिला। कुछ महीनों बाद विक्रम की सेविंग्स भी खत्म हो गई तो मकान मालिक घर पर आ गया।
आपने पिछले दो महीने से घर का किराया नहीं दिया है। हमें पता है कि आपकी कंपनी बंद हो गई है, इसलिए हमने आपसे कुछ नहीं कहा, पर अब दो दिन के अंदर सारा किराया दे दीजिए या फिर ये मकान खाली कर दीजिए।
खैर, विक्रम का मकान मालिक अच्छा था, इसलिए उसने दो दिन की मोहलत दे दी।
विक्रम के पास थोड़े बहुत पैसे थे, वो उसने तीन महीने का किराया दे दिया। अब विक्रम के पास कुछ नहीं बचा था। विक्रम, सासू माँ, आप दोनों को परेशान होने की कोई ज़रूरत नहीं है। मुझे ब्यूटिशियन का काम आता है, मैं इसी घर के एक कमरे में ब्यूटी पार्लर खोल लेती हूँ। और विक्रम, आप अब नौकरी करना छोड़कर खुद का कोई बिज़नेस शुरू कर लीजिए।
माँ, तुम्हारी बहू बिल्कुल पागल हो गई है। हर वक्त पैसे की डिमांड करती रहती है। कहीं क्लब जाना है तो कहीं पार्टी में जाना है। एक रुपया हमारे पास बचा नहीं है। बिज़नेस कैसे कर पाएँगे हम लोग?
विक्रम बेटा, तू शायद अभी औरतों को ढंग से समझ नहीं पाया है। औरतें अपने आदमियों से पैसे मांगती तो हैं, लेकिन पैसे खर्च नहीं करती।
मतलब?
मतलब ये है कि मैं आज तक किसी भी पार्टी में नहीं गई, ना ही कभी महँगे कपड़े खरीदे, ना ही कहीं फालतू खर्चा किया। मैं शुरू से ही आपका हाथ बटाना चाहती थी, इसलिए ब्यूटी पार्लर खोलने के लिए मैं आपसे पैसे मांग मांग कर इकट्ठा कर रही थी। मैं अभी अपने gullak से कुछ पैसे लेकर आती हूँ, जिससे हम दोनों का बिज़नेस खुल जाएगा। राधा किचन में गई और आटे की बोरी से उसने ढेर सारे पैसे निकाले। कुछ पैसे बेड के नीचे रखे थे, वो भी निकाल लिए। कुछ पैसे साड़ी में लपेट कर उसने रखे थे, वो भी निकाल लिए। ऐसा करके उसने करीब चार लाख रुपए इकट्ठे कर लिए थे।
राधा, तुमने तो चार लाख रुपए इकट्ठे कर लिए। तुम जब भी मुझसे इतने ढेर सारे पैसे मांगती थी या चोरी करती थी तो मुझे गुस्सा आता था, लेकिन मैं कुछ कहता नहीं था।
विक्रम, वो सब छोड़, बहू कुछ पैसे मुझे भी दे दिया करती थी, मैंने भी खर्चा नहीं किया और दो लाख रुपए मैंने भी बचा लिए हैं, ये देख।
मैं कितना खुशनसीब हूँ कि मुझे आप जैसी माँ और राधा तुम्हारी जैसी पत्नी मिली। अब हम दोनों मिलकर काम करेंगे। तुम कल से ही ब्यूटी पार्लर का काम शुरू करो और मैं अपना एक छोटा सा बिज़नेस शुरू करता हूँ।
विक्रम ने गाड़ियों के स्पेयर पार्ट्स बनाने का बिज़नेस शुरू किया। वहीं दूसरी तरफ़ राधा ने अपना ब्यूटी पार्लर खोल लिया। दोनों का काम बहुत अच्छा चलने लगा और दो साल के अंदर ही उन लोगों ने मिलकर अपना उसी शहर में एक अलग मकान ले लिया। कुछ ही महीनों बाद राधा ने एक बच्चे को जन्म दिया। धीरे धीरे वो बड़ा हुआ और पढ़ लिख कर एक आईपीएस ऑफिसर बन गया। तभी एक रोज विक्रम का बड़ा भाई रोहन और उसकी पत्नी फटे कपड़ों में उनके बंगले के बाहर आए।
अरे, आप दोनों कौन हैं? विक्रम, तू तो बहुत बड़ा आदमी बन गया। तेरा बेटा भी इतना बड़ा ऑफिसर बन गया और मैंने जो पाप किया, मुझे उसकी सजा मिली। भैया, आप इतने सालों बाद वो भी इस हालत में? विक्रम, मेरे बेटे ने मुझे और मेरी पत्नी को घर से निकाल दिया। उन्होंने धोखे से सारी दौलत अपने नाम कर ली और हमें बाहर कर दिया। जो मैंने तेरे साथ किया, उसका परिणाम भगवान ने मुझे दे दिया। मैंने अखबार में तेरे बेटे और तेरे बारे में पढ़ा तो सीधा तुमसे मिलने चला आया बस।
भैया भाभी, आप लोगों को इतने सालों बाद ही सही अपनी गलती का एहसास तो हुआ। आज के बाद आप दोनों इसी घर में रहेंगे।
हाँ भैया, राधा ने बिल्कुल सही कहा।
अब विक्रम के भैया भाभी भी उसी घर में रहने लगे। तभी एक रोज राधा ने अपनी भाभी से कहा, भाभी, आप अपनी एक gullak बना लो। भैया जो भी कमाते हैं उनमें से कुछ पैसे चुरा लिया करो और इकट्ठी करते रहो। जब ढेर सारा पैसा इकट्ठा हो जाए तब आप भी मेरी तरह कोई ना कोई बिज़नेस शुरू कर लेना। मैंने यही किया था। इस तरह सब लोग अब खुशी खुशी रहने लगे।
जैकलिन अपनी सासू माँ के साथ मार्केट में सैंडल खरीदने गई हुई थी। Mom, I think this is the best shop. बहू, हमने तुमसे कितनी बार कहा है कि हमारे सामने अंग्रेज़ी ना झाड़ा करो, वरना इतना मारेंगे कि तुम्हारा झाड़ा भी नहीं निकलेगा। झाड़ा नहीं निकलेगा? ये झाड़ा क्या होता है माँ जी? शौच। जैकलिन अपने मुँह पर हाथ रख लेती है। क्या माँ आप भी गंदी गंदी बातें किया करती हो। चलो, मैं आपके लिए बहुत ही अच्छी अच्छी सैंडल लेती हूँ। हम्म? जैकलिन अपनी माँ के साथ सैंडल वाले की दुकान पर चली जाती है। हेलो अंकल। इतने में वो दुकानदार अपना फ़ोन निकालता है और कान पर लगाकर बोलता है, अरे हम बोल रहे।
हेलो, कौन? अरे बिटिया, तुम हो? तो सामने खड़े होकर हेलो बोलने की क्या ज़रूरत है? हेलो तो फ़ोन पर बोला जाता है ना।
अरे क्या बताएँ भाई साहब, हमारी बहू अंग्रेज़ी झाड़ने वाली बहू है, जब देखो तब अंग्रेज़ी झाड़ती रहती है।
अरे बिटिया, हम तुम्हारे अंकल नहीं हैं, हम तो तुम्हारे चचिया ससुर हैं।
अम्मा, ये क्या बोल रहे हैं? हमारे ससुर तो घर पर है ना, ये भी हमारे ससुर हैं क्या? तू अपना मुँह बंद कर ले बहू, इस गाँव में सब तुम्हारे ससुर जैसे ही हैं। हाय राम, ये आप क्या बोल रही हो माँ जी? This is bullshit.
रुको रुको बहन जी, ये सब आप घर में जाकर अपनी बहू को अच्छी तरह से समझा देना। अभी मैं आप लोगों को सैंडल दिखा देता हूँ।
ओके ससुर जी। ससुर जी नहीं, चचिया ससुर, रहने दे, तू अंकल ही बोल। Okay mom. दुकान वाला उन लोगों को अच्छी अच्छी सैंडल दिखाता है और वो लोग सैंडल लेकर अपने घर की तरफ़ लौटने लगते हैं। सासू माँ एक ऑटो को रोकती है। Will you go to Rampur?
आए?
आओ नहीं, चलो। अरे बहू, इससे हिंदी में पूछ। अगर इसे अंग्रेज़ी आती तो ये ऑटो नहीं, हवाई जहाज़ चला रहा होता। अंग्रेज़ी तो मुझे भी बहुत आती है, पर मैं तो हवाई जहाज़ नहीं चलाती ना। तुझे अंग्रेज़ी आती नहीं है, तू अंग्रेज़ी झाड़ती है। इतने में वो ऑटो वाला वहाँ से चला जाता है। देखा, तेरी बहस करने के चक्कर में ऑटो वाला हाथ से निकल गया। नो प्रॉब्लम माँ जी, दूसरा ऑटो वाला आ जाएगा। काफ़ी देर इंतज़ार करने के बाद दूसरा ऑटो वाला वहाँ आ जाता है और दोनों लोग ऑटो में बैठकर अपने घर चले जाते हैं। जैकलिन सभी के लिए खाना बनाकर लाती है। सब लोग बैठकर खाना खाने लगते हैं।
अरे बहू, तू भी बैठ जा, सब लोग मिलकर खाना खाते हैं।
जैकलिन भी बैठकर खाना खाने लगती है।
क्या बात है जैकलिन? मुझे लगता है कि तुम कुछ कहना चाह रही हो, पर कह नहीं पा रही हो।
You are right Sohan ji, but मुझे समझ में नहीं आ रहा कि मैं कैसे कहूँ।
कुछ भी कहो बेटा, लेकिन हिंदी में कहना, ताकि हम सभी को समझ में आ सके।
आज सासू माँ बाज़ार में दुकान वाले चाचा से कह रही थी कि गाँव में सभी आदमी मेरे ससुर हैं। इतना सुनते ही ससुर जी की आँखें बड़ी हो जाती हैं। सोहन भी हैरान हो जाता है।
हैं? अरे भाग्यवान, ये मैं क्या सुन रहा हूँ? बहू को क्या उल्टा सीधा बताया करती हो तुम?
या फिर कहीं कुछ गड़बड़ तो नहीं?
आप लोग बिल्कुल गलत समझ रहे हो। हुआ कुछ ऐसा कि ये उस दुकानदार को अंकल अंकल बोल रही थी। तो मैंने बस कह दिया कि ये तुम्हारे अंकल नहीं बल्कि चचिया ससुर हैं। इस तरह से हर आदमी इस गाँव का तुम्हारा ससुर जैसा ही लगता है। अब मैंने क्या गलत कह दिया?
अच्छा तो ये बात है, मैं तो घबरा ही गया था।
ये सुनकर सभी लोग ज़ोर ज़ोर से हंसने लगते हैं। अगले दिन गाँव में बहुत तेज बारिश होने लगती है। बारिश खत्म होने के बाद सब लोग शौच करने के लिए सड़क के किनारे ही बैठ जाते हैं, जिससे वहाँ पर बहुत गंदगी हो जाती है।
गाँव में हर तरफ़ शौचालय बन चुके हैं, फिर भी लोगों को बाहर शौच करने में बड़ा मज़ा आता है। अरे कम से कम खेतों के अंदर बैठना चाहिए, यहीं सड़क के किनारे हक दिया सभी ने। कोई बात नहीं, मैं गाँव का सरपंच हूँ, इसलिए सफ़ाई करवाना मेरा फ़र्ज़ है।
थोड़ी देर बाद जैकलिन के ससुर जी के कहने पर कुछ सफ़ाई कर्मी सफ़ाई करने लगते हैं। तभी वहाँ से जैकलिन गुजर रही होती है और ये सब देख लेती है। Hey what are you doing
आए?
छी छी, यहाँ मत आओ, वहीं से बताओ।
लेकिन का बताएँ भौजी?
मैंने पूछा कि ये सब क्या कर रहे हो तुम लोग और ये करने के लिए तुमसे किसने कहा?
आपके ससुर जी ने ही ये सब करने को कहा है। वैसे भौजी, हमें भी थोड़ी बहुत अंग्रेज़ी आती है।
वेरी गुड तो बताओ what is this
भौजी दिस इज़ पखाना।
तो जरा मुझे भी चखाना।
अरे भौजी, पखाना कोई चखता है क्या? पखाना मतलब शौच।
What disgusting ओ मुझे तो उल्टी आ रही है। जैकलिन वहाँ से चली जाती है और घर जाकर घंटों तक ब्रश करती रहती है। उसके बाद नहाती भी है। शाम को जब उसका पति सोहन घर आता है, तब वो सारी बात उसे बताती है। मैं तुमसे प्यार करती थी। इसी वजह से मैंने गाँव के लड़के से शादी की। लेकिन मुझे ये नहीं पता था कि लोग यहाँ पर सड़क के किनारे भी शौच करते हैं।
इतने दिन बीत गए तुम्हें यहाँ रहते हुए। अभी तक तुम्हें यही नहीं पता चला। वैसे पूरी बात बताओ क्या हुआ? तुम्हारा मुँह क्यों बना हुआ है?
जैकलिन सारी बात उसे बताती है। उसकी सारी बात सुनने के बाद सोहन ज़ोर ज़ोर से हंसने लगता है।
तो तुम्हें उनसे पूछने की क्या ज़रूरत थी? What is this तुम्हें दिखाई नहीं दे रहा था क्या? खैर, मैं जा रहा हूँ छत पर सोने। यहाँ बहुत गर्मी लग रही है।
ठीक है, मैं भी आपके साथ आज छत पर सोऊँगी चलकर। खुले आसमान के नीचे। I will enjoy
अगर तुम्हें छत पर सोना हो तो तुम अकेले सो जाओ जाकर। मैं आज अकेले कमरे में सोऊँगा।
I know you don't want to sleep with me tonight because मेरे शरीर से बदबू आ रही है। एम आई राइट सोहन ज़ोर ज़ोर से हंसने लगता है।
सॉरी जैकलिन, मैं तो मज़ाक कर रहा था। चलो, छत पर सोते हैं।
जैकलिन और सोहन छत पर सो जाते हैं। सोहन उससे कहता है,
तुम थोड़ी अंग्रेज़ी झाड़ना बंद करो। यहाँ के लोग अंग्रेज़ी नहीं समझते हैं, इसीलिए दिक्कत हो जाती है।
अरे बाबा I am what I am मैं अपने आप को बदल थोड़ी सकती हूँ।
ठीक है, लेकिन इस अंग्रेज़ी के चक्कर में किसी दिन लेने के देने ना पड़ जाए।
देखना मेरी अंग्रेज़ी एक दिन काम आएगी, देख लेना। अगले दिन गाँव में पंचायत लगी होती है। गाँव के सरपंच यानी जैकलिन के ससुर जी बरगद के पेड़ के नीचे बैठे होते हैं और सामने पूरे गाँव वाले बैठे होते हैं।
देखिए, इन पाँच सालों में मैंने जो भी गाँव के लिए किया, वो आप सभी लोगों को पता है। दो दिन बाद चुनाव होने वाले हैं। मुझे बहुत अच्छा लगेगा अगर आप लोग एक बार फिर से मुझे सेवा करने का मौका देंगे।
हर बार सोहन के पिताजी ही चुनाव जीत जाते हैं। इस वजह से गाँव के कुछ लोग उनसे नाराज़ भी होते हैं। एक दूसरा आदमी बिहारी लाल भी हर बार सरपंच के चुनाव के लिए खड़ा होता है, लेकिन हार जाता है। इसीलिए सभी गाँव वालों के सामने उनकी इंसल्ट करने के लिए दूर शहर से एक न्यूज़ रिपोर्टर वो बुला लाता है।
Sarpanch ji, you are the sarpanch of this village for the last many years. So what you will do something new for this village in the next five years?
अब सरपंच जी को इतनी अंग्रेज़ी नहीं आती थी। अब अगर वो उस रिपोर्टर की बात का जवाब नहीं देंगे तो उनकी बेइज्जती हो जाती, और यही बिहारी लाल भी चाहता था।
अरे सरपंच जी तो बिल्कुल सन्न पड़ गए। लगता है सरपंच जी को अंग्रेज़ी नहीं आती है।
अरे ये क्या बात हुई? हमारे सरपंच जी को अंग्रेज़ी नहीं आती। अनपढ़ आदमी सरपंच नहीं बन सकता।
इतने में वहाँ पर उनकी बहू जैकलिन आ जाती है। Sarpanch is my father in law I am his spokesperson I handle media queries. Jacqueline की अंग्रेज़ी सुनकर गाँव वाले ज़ोर ज़ोर से तालियाँ बजाने लगते हैं और बिहारी लाल का मुँह देखने लायक होता है। I have become the new bride of this village, but before becoming a daughter-in-law, I read the complete history of this village. Before father-in-law became the sarpanch, there was nothing in this village. But now there is greenery in this village, there is light, everyone is happy. But children have to go very far to study. That is why father-in-law has decided that he build a school in his fields and provide free education to all the children so that no one will have to go outside the village to study. इतना सुनते ही रिपोर्टर के पसीने छूटने लगते हैं।
अरे मैडम, इतनी अंग्रेज़ी तो मुझे भी नहीं आती। क्या आप हिंदी में बता सकती हैं?
सभी गाँव वाले उस रिपोर्टर पर ज़ोर ज़ोर से हंसने लगते हैं, लेकिन जैकलिन सभी को शांत कराती है। मैं इस गाँव की नई नवेली बहू बनी हूँ, लेकिन बहू बनने से पहले मैंने इस गाँव का पूरा इतिहास पढ़ा। ससुर जी के सरपंच बनने से पहले इस गाँव में कुछ भी नहीं था, पर अब इस गाँव में हरियाली है, लाइट भी है, हर कोई खुशहाल है, पर बच्चों को पढ़ने के लिए बहुत दूर जाना पड़ता है। इसीलिए ससुर जी ने फैसला किया है कि वो अपने खेतों में ही स्कूल बनवाएँगे और मुफ़्त शिक्षा सभी बच्चों को देंगे, जिससे किसी को भी पढ़ने के लिए गाँव के बाहर नहीं जाना पड़ेगा।
अरे वाह, सरपंच जी ने हम सभी के बच्चों के बारे में इतना कुछ सोच रखा है, यह तो हमने सोचा ही नहीं था। खुद के खेतों में स्कूल बनवाकर मुफ़्त में शिक्षा देंगे, इससे बड़ी बात और क्या हो सकती है।
सभी गाँव वाले ज़ोर ज़ोर से तालियाँ बजाने लगते हैं और सरपंच जी के नारे लगाने लगते हैं। दो दिन बाद चुनाव होते हैं और एक बार फिर से जैकलिन के ससुर जी जीत जाते हैं।
बहू, आज तेरी वजह से मैं चुनाव जीता हूँ, इसलिए जो स्कूल में बनवाने वाला हूँ उसका उद्घाटन तुम्हारे हाथों ही होगा और सारा काम तुम ही संभालोगी अब मेरा।
अरे वाह जैकलिन, तुम तो पिताजी की मैनेजर बन गई आज से। तुम्हारी अंग्रेज़ी सच में काम आ गई।
मुझे भी अपने पैरों पर खड़े होने का मौका मिल गया आज ससुर जी की वजह से। हर वक्त हमारी बहू अंग्रेज़ी झाड़ा करती थी, जिससे मुझे बहुत तकलीफ़ होती थी। लेकिन पहली बार इसकी अंग्रेज़ी हमारे काम आई है। जुग जुग जियो बहू, जुग जुग जियो। और उसके बाद सभी खुशी खुशी रहने लगते हैं।